हेलो फ्रेंड्स, priya'r kitchen में आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ सिंपल एक पत्ता गोभी का रेसिपी लेकर। ये जो पत्ता गोभी का रेसिपी है एकदम सिंपल है, क्योंकि इसमें हमने कोई सा भी प्याज लहसुन का इस्तेमाल हमने नहीं किया है। सिंपल है लेकिन खाने में टेस्टी है, साथ ही साथ में हेल्दी भी है। देख सकते हैं कितना सुंदर और कलरफुल लग रहा है। तो इसमें हमने थोड़ा सा गाजर मटर के साथ जो है पत्ता गोभी को हमने बनाया है। जितना यम्मी है खाने में उतना ही टेस्टी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए और साइड में बेल आइकन का भी प्रेस कर दीजिए ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिले। और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने एक मीडियम साइज़ का पत्ता गोभी लिए है और उसे जो है मतलब ज़्यादा पतला भी नहीं, ज़्यादा मतलब मोटा मोटा नहीं, ऐसे मीडियम साइज़ करके काट लिया है। और साथ ही में दिए हैं थोड़ा सा मटर, एक ही साथ में हमने इसे धो लिया है काट के। और यहाँ पे देखिए एक मीडियम साइज़ का आलू लिए हैं और एक गाजर, जिसे हमने देख सकते हैं ऐसे ही छोटा छोटा करके दोनों को काट लिया है। तो चलिए इधर हमने जो है पहले से ही कढ़ाई चढ़ा दिया है, कढ़ाई हो गया गर्म। तो इसमें हम जो है दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद देखिए तेल गर्म हो गया है तो इसमें एक सूखी तेज पत्ता और सूखी लाल मिर्च दिए हैं और थोड़ा सा पाँच फोड़न, पाँच फोड़न को जो है आप स्किप भी कर सकते हैं। दे के जैसे ये फ्राई हो गया था हम इसमें आलू और गाजर को एक ही साथ में डाल देंगे। दे के आलू को थोड़ा सा लाल लाल करके फ्राई कर लेंगे। और हमने जो ये पत्ता गोभी का सब्जी बनाएँगे इसमें हम कोई सा भी प्याज और लहसुन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने एक मीडियम साइज का टमाटर है जिसको काट लिया है, दो चार हरी मिर्च है और हाफ चम्मच अदरक का पेस्ट है। इसे भी जो है आलू फ्राई हो गया था, आलू फ्राई करने के बाद इसमें डाल देंगे। और एक ही साथ में हमने देखिए यहाँ पे एक चम्मच जीरा पाउडर दे रही हूँ और एक चम्मच धनिया पाउडर दे के मसाला को अच्छे से मिक्स करके फ्राई कर लेंगे जब तक ना तेल छोड़ने लगे। और हमने इसमें प्याज लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया है, बिना प्याज लहसुन का जो है ये पत्ता गोभी का सब्जी हम बनाएँगे। अभी सर्दी का सीजन का पत्ता गोभी है, ऐसे ही जो है थोड़ा सा खाने में अच्छा लगता है बिना मसाला के। हमने इसमें ज़्यादा मसाला भी इस्तेमाल नहीं किया है। तो देख सकते हैं हमारा जो अदरक और जीरा था फ्राई हो गया है। तो अभी इसमें हम जो है दो चम्मच हल्दी पाउडर दिए हैं और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर दे के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद जो है हम पत्ता गोभी को काट के रखे थे उसको इसमें डाल देंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे। और पत्ता गोभी देख सकते हैं ज़्यादा मतलब बारीक भी नहीं और ज़्यादा मोटा भी नहीं काटे हमने, हमने मीडियम साइज करके काटे हैं। तो इसे जो है ऐसे ही चलाते रहेंगे तो पत्ता गोभी धीरे धीरे कम होते जाएगा और इसमें से पानी भी निकलने लगेगा। तो चलिए हम इसे धीरे धीरे देते रहेंगे।
तो हमने जो है सारे पत्ता गोभी को इसमें डाल दिए हैं, डाल के इसे मिक्स करेंगे और थोड़ा सा इसे फ्राई भी कर लेंगे ताकि पत्ता गोभी का जो कच्चापन है वो भी निकल जाएगा। तो देख सकते हैं हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये जो है जितना टाइम जाएगा धीरे धीरे पत्ता गोभी अपना पानी छोड़ने लगेगा तो ये कम होते जाएगा। फिर उसके बाद जो है हम इसमें नमक डालेंगे, नहीं तो पहले नमक डाल देने से क्या होगा, फिर पत्ता गोभी अगर कम हो जाए तो उसमें नमक ज़्यादा हो जाने का डर रहेगा। तो इसीलिए थोड़ा सा इसे कम होने देते हैं, फिर उसके बाद नमक डालेंगे। तो देख सकते हैं पत्ता गोभी जो है थोड़ा क्वांटिटी में कम हो गया है तो अभी इसमें हम नमक दे देंगे। क्वांटिटी के हिसाब से नमक देंगे। तो मैंने यहाँ पे जो है एक चम्मच नमक दिया है, दे के इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करके गैस का फ्लेम को स्लो कर देंगे। स्लो फ्लेम करके जो इसे ढक देंगे तो ढक दे के, ढकने के बाद जो है गोभी मतलब जब तक सॉफ्ट ना हो जाए तब तक इसे बॉयल कर लेंगे। तो देख सकते हैं ढक दिया है। तो अभी देखिए हम ढक्कन खोल के चेक कर रही हूँ, अभी मतलब पाँच मिनट हो गया है। तो अभी देखिए कितना पानी छोड़ा है। तो ये मतलब ऐसे ढक दिया है तो ऐसे ही ढक कर और बीच बीच में चलाते हुए जो है गोभी को मतलब बॉईल कर लेना है। और इसमें से जितना पानी निकलेगा इसी पानी से जो है गोभी बॉईल हो जाएगा। इसमें और अलग से पानी देने का ज़रूरत नहीं है। तो देख सकते हैं इसे हमने ढक दे रही हूँ, फिर बीच बीच में खोल के इसे चला रही हूँ। और गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम स्लो कर दिया है। तो ऐसे ही जो है गोभी सॉफ्ट होने तक वेट कर लेंगे। तो अभी देखिए दस मिनट हो गया, मैं ढक्कन खोल के चेक कर रही हूँ पत्ता गोभी मतलब सॉफ्ट हुआ है कि नहीं। तो आलू और गाजर जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, देख सकते हैं। तो पत्ता गोभी भी जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। दो चार आलू को ऐसे ही मैश कर देंगे। तो देख सकते हैं हमारा सिंपल पत्ता गोभी का सब्जी जो है बन के एकदम रेडी है। सिंपल है लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी है, साथ ही साथ में हेल्दी है। तो आप लोग भी इस तरह से सिंपल पत्ता गोभी का सब्जी घर में ज़रूर बनाइए। तो इसे जो है अभी गैस बंद करेंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं सिंपल पत्ता गोभी कितना सुंदर लग रहा है। आप लोग भी इस तरह से ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगला कोई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you.